नमस्कार दोस्तों, एक नए वीडियो I.U.P.A.C के साथ मैं अनिल शर्मा आपका स्वागत करता हूं। I.U.P.A.C International Union of Pure and Applied Chemistry, Geneva प्रणाली के नाम से भी जाना जाता है। किसी भी कार्बनिक यौगिक organic compound का I.U.P.A.C नाम देने के लिए हमें एक सिंपल फॉर्मूला याद रखना पड़ेगा जिसमें चार स्टेप्स हैं। First prefix, second word root, third primary suffix, fourth secondary suffix. एक एक करके समझ लेते हैं। प्रीफिक्स यूज्ड फॉर सब्स्टिट्यूएंट और साइड चेन, प्रतिस्थापी या पार्श्व श्रृंखला के लिए प्रयुक्त होगा। उदाहरण के लिए यदि प्रतिस्थापी सी एल है तो क्लोरो, बी आर है तो ब्रोमो और सी एच थ्री है तो मिथाइलो। इसके अलावा और भी हो सकते हैं। ये प्रतिस्थापियों के नाम हैं, लेकिन आपको इन प्रतिस्थापियों की स्थिति भी with respect to word root I.U.P.A.C नाम में दिखाना आवश्यक होगा। जहां जरूरी होगा वहां आपको पोजीशन दिखानी पड़ेगी। दूसरा स्टेप्स I.U.P.A.C में आता है वर्ड रूट का। ये पेरेंटल कार्बन चेन को बोला जाता है। लॉन्गेस्ट कंटिन्यूअस कार्बन चेन जिसमें अधिक से अधिक पार्श्व श्रृंखला मौजूद होती हैं उसको वर्ड रूट कहते हैं। वर्ड रूट में कम से कम एक कार्बन तो होगा ही, इससे अधिक भी हो सकते हैं। यदि एक होता है तो मैथ, दो होता है तो एथ, तीन होती हैं तो प्रॉप और चार होती हैं तो ब्यूट। इससे आगे जैसे जैसे कार्बन बढ़ते हैं हम वर्ड रूट के नामों को उसी के अकॉर्डिंग देने लग जाते हैं। ये आपको आगे भी याद रखने पड़ेंगे। प्राइमरी सफिक्स ये तब यूज किया जाएगा जब आपकी वर्ड रूट में कार्बन कार्बन की बॉन्डिंग का प्रकार क्या है, नेचर क्या है। अगर सभी कार्बन कार्बन सिंगली बॉन्डेड हैं तो इन, अगर डबल बॉन्ड आता है तो आपको इन और ट्रिपल आता है तो आपको आइन प्राइमरी सफिक्स के स्थान पर लिखना पड़ेगा। लेकिन ध्यान रखें कि इन और आइन से पहले जहां जरूरी होगा वहां इनसे पहले इनकी स्थिति पोजीशन भी दिखाना जरूरी है, आवश्यक है। चौथा स्टेप्स आता है आपका सेकेंडरी सफिक्स, द्वितीयक अनुलग्न, यूज्ड फॉर फंक्शनल ग्रुप। ये तब प्रयुक्त होगा जब आपकी कार्बनिक यौगिक में क्रियात्मक समूह हैं। जैसे अगर क्रियात्मक समूह सी डब्ल्यू एच है तो ओइक एसिड, सी एन है तो नाइट्राइल, सी एच ओ है तो एल। ऐसी पूरी क्रियात्मक समूहों की एक लिस्ट सारणी वरीयता क्रम के अनुसार लिखी गई है। आपको उसी वरीयता क्रम के अनुसार क्रियात्मक समूहों के पूर्वलग्न अनुलग्न को याद करना पड़ेगा, क्योंकि अगर एक से अधिक क्रियात्मक समूह आ जाते हैं तब ये डिसाइड करना पड़ता है कि कौन सा क्रियात्मक समूह किससे ज़्यादा वरीयता प्राप्त करता है, और जो उच्च वरीयता वाला होगा उसका अनुलग्न से समस्त क्रियात्मक समूहों के पूर्वलग्न प्रीफिक्स के स्थान पर ही लिखे जाएंगे।
ऐसा भी संभव है कि किसी भी कार्बनिक यौगिक में कोई पार्श्व श्रृंखला या प्रतिस्थापी न हो तो हमें प्रीफिक्स वाला स्टेप्स नहीं लिखना है, और अगर कोई क्रियात्मक समूह भी न हो तो हमें सेकेंडरी सफिक्स वाला स्टेप भी नहीं लिखना है। लेकिन हर कार्बनिक यौगिक में दूसरा, तीसरा वर्ड रूट या प्राइमरी सफिक्स के पद तो निश्चित होंगे ही, ये तो हर किसी में कंपलसरी हैं। अब हम एक एक करके कुछ उदाहरण लेते हैं और इनको समझने का प्रयास करते हैं कि इनका नाम कैसे देते हैं। मैंने कई प्रकार के उदाहरण लिए हैं और इन उदाहरणों की सहायता से आपको समझाना चाहूँगा कि I.U.P.A.C नाम कैसे दिया जाता है। फॉर्मूला आप ध्यान रखें, सीक्वेंस ध्यान रखें और जो स्टेप्स आए उसी के अकॉर्डिंग देते जाएं। नाम बड़ा सिंपल होता है। मैंने ये लिया, आप सबसे पहले वर्ड रूट का सिलेक्शन करेंगे। आप देख रहे हैं कि मैंने ये वर्ड रूट सेलेक्ट की है, इसमें सेवन कार्बन है। अब इसकी नंबरिंग, नंबरिंग उस एंड से करते हैं जिस एंड से सब्स्टिट्यूएंट क्लोजर पोजीशन पर होता है। तो यहाँ पर सब्स्टिट्यूएंट ये दो हैं, लेकिन इनकी पोजीशन इधर से थर्ड कार्बन पर है, और यहाँ सब्स्टिट्यूएंट मिथाइल एक ही है, लेकिन इसकी पोजीशन लेफ्ट एंड से सेकंड कार्बन है पर है, तो हमें नंबरिंग इसी कार्बन एंड से करना पड़ेगा। तो ये सब्स्टिट्यूएंट बोले जाते हैं, इसको वर्ड रूट बोला जाता है। अब इसका नाम दे देते हैं, क्योंकि तीनों ही सब्स्टिट्यूएंट सेम हैं, तो इसका नाम हो जाएगा, पोजीशन लिखना पड़ेगा, इसकी पोजीशन टू, इसकी पोजीशन फाइव और इसकी पोजीशन भी फाइव, तो ये इसका नाम दे देते हैं टू, कॉमा लगाइए फाइव, फिर कॉमा फाइव। अब चूँकि तीनों पोजीशन सेम, सब्स्टिट्यूएंट सेम है, तो ये मैंने लिख दिया ट्राई और ये लिख दिया सब जी सब्स्टिट्यूएंट या साइड चेन का नाम मिथाइल। अब वर्ड रूट का नाम लिखेंगे, सेवन कार्बन है तो सेवन कार्बन के लिए लिखते हैं हेप्ट, और सभी सेवन कार्बन सिंगली बॉन्डेड हैं तो एन प्राइमरी सफिक्स के स्थान पर, तो ये मैंने लिख दिया ane. Two five five tri methyl heptane इसका I.U.P.A.C नाम हो जाता है। अब हम इसको देखते हैं। ज़रूरी नहीं है कि आपकी वर्ड रूट स्ट्रेट लाइन में हो, वर्ड रूट वो होती है जिसमें लॉन्गेस्ट कंटिन्यूअस कार्बन चेन हो। तो इसमें देखें कि स्ट्रेट चेन, स्ट्रेट कार्बन चेन में पाँच कार्बन है, जबकि इधर one two three four five six, तो इसे ही वर्ड रूट मानना पड़ेगा। तो ये इसका नाम हो जाता है, ये आपके सबस्टिट्यूएंट या साइड चेन का नाम बनेंगे। और नंबरिंग आप इस एंड से करेंगे क्योंकि इस एंड से दोनों साइड चेन को क्लोजर पोजीशन मिलता है। इसका नाम होता है मिथाइल एम से, यहाँ साइड चेन दो हैं, और इसका नाम होता है प्रोपाइल पी से। अब जब साइड चेन एक से अधिक होती हैं तो आपको किसे पहले लिखना है, ये इनके फर्स्ट लेटर अल्फ़ाबेटिकल प्रायोरिटी पे डिपेंड करता है। क्योंकि अल्फ़ाबेटिक्स में एम पी से पहले आता है, इसीलिए हमें ये लिखेंगे थ्री, ये हो गया मिथाइल, और फिर डैश मार के ये थ्री, ये हो गया प्रोपाइल और कार्बन है, ये सब कुछ हो गया प्रीफिक्स के स्थान पर। अब वर्ड रूट लिखेंगे, वर्ड रूट में छः कार्बन है तो हेक्स, और सभी सिंगली बॉन्डेड हैं तो मैंने ये लिख दिया ene three methyl three propyl hexene, इसका I.U.P.A.C नाम हो जाएगा। आगे बात करते हैं, इसमें हमने डबल बॉन्ड लिया है, अनसेचुरेशन है, तो आपको एक बात ध्यान रखना है कि अगर किसी organic compound में functional group, double bond, triple bond और साइड चेन चारों ही आ जाएं तो प्रायोरिटी देने का ऑर्डर, डिक्रीजिंग ऑर्डर इस प्रकार से रहेगा कि सबसे पहले प्रायोरिटी फंक्शनल ग्रुप को, उसके बाद डबल बॉन्ड को, उसके बाद ट्रिपल बॉन्ड को और उसके बाद साइड चेन को। अब डबल ट्रिपल में भी से भी डबल को तब प्रायोरिटी पहले देनी पड़ती है जब इन दोनों की पोजीशन वर्ड रूट के दोनों कार्बन एंड से सेम सेम कार्बन पर आ जाए। अगर किसी organic compound में ट्रिपल बॉन्ड डबल बॉन्ड से कार्बन एंड से पहले नंबर पर आ रहा है, ऐसे केस में ट्रिपल बॉन्ड डबल बॉन्ड से पहली प्रायोरिटी ले जाएगा। जैसे हमने एग्जांपल में आगे क्लियर किया है। इसका नाम दे देते हैं क्योंकि ये साइड चेन है, ये डबल बॉन्ड है, प्रायोरिटी डबल बॉन्ड को, इसीलिए वर्ड रूट की नंबरिंग इधर से ही करनी पड़ेगी। और ये हो गया साइड चेन, इसका नाम होता है मिथाइल, मिथाइल की पोजीशन होती है फोर, इसमें ही है, तो ये हो गया फोर मिथाइल प्रीफिक्स के स्थान पर। वर्ड रूट में पांच कार्बन है तो ये हमने लिख दिया पेंट। अब प्राइमरी सफिक्स में ईन, अब ईन की पोजीशन आपको लिखनी पड़ेगी क्योंकि ये ईन फर्स्ट और सेकंड, तो पहले वाले को लिखते हैं, तो ये लिख दिया पेंट वन और ये ईन, ये इसका I.U.P.A.C नाम हो गया फोर मिथाइल पेंट वन ईन, या वन पेंट ईन भी लिख देते हैं, वो भी गलत नहीं है। अब इस केस में हमने डबल बॉन्ड और ट्रिपल बॉन्ड दोनों को लिया है। डबल बॉन्ड लेफ्ट हैंड से फर्स्ट पर है और ट्रिपल बॉन्ड राइट हैंड से फर्स्ट पर है। ऐसी कंडीशन में डबल बॉन्ड को प्रायोरिटी देंगे, तो नंबरिंग मैंने इस दर से ही की, तो इसका नाम दे देंगे। अब क्योंकि साइड चेन है नहीं तो प्रीफिक्स हटाओ, वर्ड रूट पाँच कार्बन है तो ये मैंने लिख दिया पेंट। अब ईन और आइन में पहले किसको लिखेंगे, है तो पहले ईन ही नंबरिंग के हिसाब से, लेकिन अगर नहीं भी होता तब भी लिखने में तो पहले ईन ही आता, क्योंकि ईन का ई आइन के बाई से अल्फाबेटिक्स प्रायोरिटी में पहले आता है। तो इसका नाम हो जाएगा आपका पेंट, और ये वन और ये ईन और ये फोर और ये आइन। हमेशा फोर फाइव में जो फोर पहले आता है, वन टू में वन पहले आता है, तो जो पहले आता है उसको ही लिखते हैं पेंट वन ईन फोर आइन। आगे बात करते हैं, इसमें हमने फंक्शनल ग्रुप भी लिया है, साइड चेन भी लिया है। अब फंक्शनल ग्रुप है तो प्रायोरिटी फंक्शनल ग्रुप को, नंबरिंग भी फंक्शन, फंक्शनल ग्रुप के बेसिस पर यहीं से होगी वन टू थ्री फोर, तो इसका नाम हो जाएगा आपका थ्री।
ये हो गया आपका क्लोरो, ये हो गया आपका ब्यूट, और ये ब्यूट वर्ड रूट, और एन, एन और प्लस ऑल, क्योंकि ओ एच का सेकेंडरी सफिक्स ऑल ही होता है, पोजीशन भी आपको देनी पड़ेगी, तो इसका नाम हो गया क्या, three chloro butane one ol. यहाँ आपको ये भी ध्यान रखना पड़ेगा कि ई वॉवेल्स है और ओ भी वॉवेल्स है, ऐसी कंडीशन में इस ई को नहीं लिखा जाता है, तो नाम हो जाएगा थ्री क्लोरो ब्यूटेन वन ऑल, इसका करेक्ट नाम है। इसकी बात करते हैं, यहाँ C W H functional group सबसे सुपीरियर फंक्शनल ग्रुप है, नंबरिंग इधर से ही होगी वन टू थ्री फोर फाइव, इसमें डबल बॉन्ड भी है, साइड चेन भी है, तो प्रायोरिटी पहले इसको देंगे और इधर से ही नंबरिंग करेंगे तो वन टू थ्री फोर। अब ये साइड चेन के लिए ब्रोमो, तो इसकी पोजीशन फोर है, तो ये हो गया फोर ब्रोमो, और इसके बाद ये डैश वर्ड रूट में पाँच कार्बन है, तो ये लिख दिया पेंट वर्ड रूट के स्थान पर। अब प्राइमरी सफिक्स में इन टू थ्री में टू को लिखेंगे तो ये हो गया टू इन। मैंने ई इसीलिए नहीं लिखा क्योंकि ओइक एसिड का ओ वो भी वॉवेल्स है, और ये मैंने लिख दिया ओइक एसिड, यहाँ वन ओइक एसिड नहीं लिखेंगे क्योंकि ओइक एसिड में सी डब्ल्यू एच हमेशा वर्ड रूट फर्स्ट कार्बन ही बनता है, वहाँ हम पोजीशन लिखना कोई ज़रूरी नहीं है और ना लिखते हैं। अब हम ये कुछ एलिसाइक्लिक कंपाउंड ले लिया, ये तीन कार्बन का साइक्लिक कंपाउंड है, तो इसका नाम होता है साइक्लोप्रोपेन। साइक्लोप्रोपेन ये एलिसाइक्लिक कंपाउंड होते हैं। या मैंने एलिसाइक्लिक कंपाउंड को साइड चेन की तरह यूज किया, ये वर्ड रूट आपकी चार कार्बन की, और ये खुद यहाँ पर एक साइड चेन का काम कर रहा है, तो इसका नाम क्योंकि अब ये एल्काइल बन गया है तो ये साइक्लोप्रोपाइल हो गया, तो ये हो गया वन, जो इसकी position with respect to word root first है तो ये हो गया वन, ये साइक्लोप्रोपाइल, ये तो हो गया प्रीफिक्स के स्थान पर, और अब वर्ड रूट ब्यूट और प्राइमरी सफिक्स एन, यहाँ कोई फंक्शनल ग्रुप है नहीं, तो वन साइक्लोप्रोपाइल ब्यूटीन। या मैंने एलिसाइक्लिक कंपाउंड साइक्लोहेक्सेन के साथ तीन साइड चेन लिए हैं, तीनों इथाइल हैं और तीनों सिमेट्रिकल डिस्टेंस पर हैं, तो इसकी पोजीशन वन थ्री फाइव, तो इसका नाम दे देंगे वन कॉमा थ्री कॉमा फाइव। तीनों ही साइड चेन सेम है, इसीलिए मैंने इसका रिपीटिंग टाइम ट्राई, और ये इथाइल क्योंकि दो कार्बन का एल्काइल इथाइल होता है, वन थ्री फाइव ट्राई इथाइल, और ये हो गया साइक्लोहेक्सीन। साइक्लोहेक्सीन एलिसाइक्लिक कंपाउंड है, ये यहाँ वर्ड रूट की जगह अपना नाम ले रहा है, नाम हो जाता है। अब मैंने कुछ बॉन्ड लाइन स्ट्रक्चरल फार्मूला भी ले लिया है, उसका I.U.P.A.C नाम, तो नंबरिंग इधर से क्योंकि क्योंकि इधर से इस साइड चेन को क्लोजर पोजीशन है, अगर मैं नंबरिंग इधर से करता तो वन टू थ्री फोर इस साइड चेन को फोर मिलता, इसीलिए मैंने नंबरिंग इधर से की। इसमें साइड चेन भी है, डबल बॉन्ड भी है, तो नंबरिंग तो हो गई, वर्ड रूट इसमें बन गई छः कार्बन की, तो अब इसका नाम दे देते हैं। सबसे पहले साइड चेन का प्रीफिक्स की जगह नाम, तो ये हो गया पोजीशन थ्री है, तो एक कार्बन का है, थ्री मिथाइल। अब अगर डबल बॉन्ड दो बार या दो से अधिक बार आ जाता है तो ऐसी कंडीशन में हम वर्ड रूट में ए जोड़ देते ए जोड़ दे देते हैं, तो ये हो जाएगा छः कार्बन के लिए। वैसे वर्ड रूट छः कार्बन की हेक्स, लेकिन ए मैंने इसीलिए जोड़ा क्योंकि वर्ड रूट टू टाइम्स आ जाता है, टू या मोर देन टू टाइम्स आ जाता है, तो वर्ड रूट में ए सफिक्स ए जोड़ दिया जाता है, हेक्सा। अब पोजीशन लिखनी पड़ेगी दोनों डबल बॉन्ड की कहाँ है, तो एक की तो वन है और दूसरे की ये फाइव, और ये डाई, क्योंकि ये डबल बॉन्ड दो बार तो डाई डाई रिपीटिंग टाइम्स दिखाता है किसका, ईन का, तो इसका नाम हो जाएगा three methyl hexa one five diene. अब मैंने ये ले लिया, यहाँ मैंने दो फंक्शनल ग्रुप लिए हैं, एक फंक्शनल ग्रुप एल्कोहल है और दूसरा फंक्शनल ग्रुप कीटोन है। अब प्रायोरिटी मैं आपको यहाँ कह रहा था कि अगर आप फंक्शनल ग्रुप की प्रायोरिटी लिस्ट याद करते हैं तभी आप I.U.P.A.C नाम सही दिए जाएंगे, क्योंकि अगर एक से अधिक फंक्शनल ग्रुप आ जाते हैं तो ये देखना पड़ता है कि प्रायर कौन सा है। जो प्रायर होता है उसका सफिक्स लिखते हैं और जो लेस प्रायर होते हैं एक या एक से अधिक, उन सबको प्रीफिक्स के स्थान पर विद प्रीफिक्स लिखा जाता है, उनकी पोजीशन भी दी जाती है। यहाँ पर यह कीटोन प्रायर है किससे, एल्कोहल से, तो सफिक्स कीटोन का चलेगा और ओ एच एल्कोहल का प्रीफिक्स चलेगा। इसका सफिक्स होता है ऑन, नाम दे देते हैं वर्ड रूट। ये अब ये हो गया आपका सबस्टिट्यूएंट या साइड चेन, तो ये हो गया फोर और ये हो गया हाइड्रोक्सी। वर्ड रूट है हो गई फोर की, तो ये हो गया ब्यूट, और सब सिंगल बॉन्डेड हैं तो ब्यूटेन। मैंने ई नहीं लगाया क्योंकि अगला लेटर वॉवेल्स आएगा, और पोजीशन दे देते हैं ब्यूटेन टू ऑन, क्योंकि कीटोन का फंक्शनल ग्रुप ऑन होता है, नाम हो जाता है four hydroxy butane two one. Last example दे देख लेते हैं, इसमें एल्डिहाइड भी है और कीटोन भी है, लेकिन एल्डिहाइड की प्रायोरिटी कीटोन से ज़्यादा होती है, तो एल्डिहाइड का सफिक्स और कीटोन का प्रीफिक्स, किसका प्रीफिक्स होता है ऑक्सो, इसका होता है सफिक्स एल। तो नंबरिंग इसकी प्रायोरिटी के बेसिस पर यहीं से होगी, तो one two three four word root, इसका पहले प्रीफिक्स लिखेंगे तो ये हो गया थ्री, पोजीशन है किसकी, कीटोन साइड चेन या सबस्टिट्यूएंट मान लो उसको, तो थ्री ऑक्सो और ये डैश और ये ब्यूट और ब्यूट, और इसके लिए सी एच ओ का सफिक्स होता है एल, पोजीशन देना जरूरी नहीं है क्योंकि ये खुद ही कार्बन इन्वॉल्व फंक्शनल ग्रुप होता है। तो ब्यूट और एन, मैं ई नहीं लिख रहा हूँ क्योंकि उसमें एल आता है, अगर मैं लिख भी दे देता हूँ तो ये इसको आपको हटाना पड़ेगा, तो नाम हो जाएगा थ्री ऑक्सो ब्यूटेनेल। मित्रों, आपको मेरा वीडियो के पसंद आया हो तो आप इसे लाइक सब्सक्राइब शेयर ज़रूर करें, और अगले वीडियो में हम आपसे आ, फिर आते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।